इस पार प्रिये मधु है तुम हो उस पार नजाने क्या होगा ये चांद उदित हो कर नभ में कुछ ताप मिटाता जीवन का लहरा लहरा ये शाखाएं कुछ शोक भुला देती मन का कल मुर्जाने वाली कलियां हसकर कहती हैं मगन रहो बुल बुल तरुकी खुनगी पर से संदेश सुनाती योवन का तुम देकर मदिरा के प्याले मेरा मन बहला देती हो उस पार मुझे बहलाने का उपचार नजाने क्या होगा संसरती के जीवन में सुभगे ऐसी भी घड़ियां आएंगी जब दिनकर की तम हर किरने तम के भीतर छुप जाएंगी जब निजप्रिय तम का शवरजनी तम की चादर से ढग देगी तब रविशशी पूशित ये प्रत्वी कितनी दिन खेर मनाएगी जब इस लंबे चोड़े जग का स्तित्व न रहने पाएगा तब तेरा मेरा नन्ना सा आधार न जाने क्या होगा इस पार प्रिय मद्व है तुम हो उस पार न जाने क्या होगा तो कितना अच्छा होता है कि ये कविता अगर हम खुद उसके कवी की आवाज में सुन पाते तो आप नई धारा ला रहा है आजकल के कुछ बेहतरी कुछ चुनिंदा लेखकों की चुनिंदा रचनाएं उन्हीं के स्वर में खास तौर पर आप सब के लिए तो शरीख हों शामिल हों शुपर को शुपरों स्वर आप स्वर्कें रहा है झाल झाल